मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम है rizwan bhatti, एक मरतबा फिर हाजिर हूँ अपने प्रोग्राम के साथ, Amal e Saleh की सीरीज़ के साथ। और आज हम इसका आठवां प्रोग्राम पेश कर रहे हैं और जिसका टॉपिक है अकीदा अमल। इस सीरीज़ में आपने पहले मुलाहिज़ा फरमाया होगा कि मुख्तलिफ़ दीन के मुख्तलिफ़ पहलू का जायज़ा लिया गया है और इस बात को सामने रखने की कोशिश की गई है कि दीन और अमाल सालेहा का और अकीदे और अमल का आपस में क्या ताल्लुक़ है, या है या नहीं है, लेकिन इन तमाम से हासिल क्या है, उन तमाम के बारे में सैयदना मसीह ने रोशनी डाली और आपने वाज़ेह तौर पर फरमाया कि अमाल सालेहा की शदीद ज़रूरत है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ज़रूरत है? सैयदना मसीह का एक तकाज़ा है जो सिर्फ आपने अपनी ज़ात के तूर में कह दिया, क्या वाकई हमें इस दुनिया में ये कारफरमा होता है या दिखाई देता है या नहीं देता? तो आपने अपने पहले खुतबे के आखिर में ये बात कही कि वहाँ पर ये लिखा हुआ है कि अगर कोई नबूवत का झूठा दावा करने वाला शख्स तुम्हारे पास आ जाए तो उससे होशियार रहना, तुम उनके फलों से उन्हें नहीं पहचानोगे। क्या झाड़ियों से अंगूर कटारे और अंजीर तोड़ते हैं? इसी तरह से हर एक अच्छा दरख्त अच्छा फल लाता है और बुरा दरख्त बुरा फल लाता है। अच्छा दरख्त बुरा फल नहीं ला सकता और बुरा दरख्त अच्छा फल नहीं ला सकता। तुम उनके अमाल से उनको पहचान लोगे। आपने फितरत से एक मिसाल पेश की कि अगर एक पेड़ है जिसकी जड़ें गल सड़ गई हैं, उससे आप तवक्को नहीं कर सकते कि वो कोई फल लाएगा। फल छोड़ दें, कुछ भी नहीं ला सकता। अगर उसमें कोई फल नहीं होता तो आपको मालूम होगा कि पेड़ में कोई ख़राबी है। ये नहीं कह सकते कि फल में कोई ख़राबी है, लेकिन अगर उससे अच्छा फल लग रहा हो तो आप कहते हैं कि ये पेड़ बहुत मजबूत है, अच्छी ज़मीन है, अच्छा फल लाता है, बीज भी अच्छा है, इसको पानी भी वक्त पर मिला, इसकी देखभाल भी अच्छी, तब जाकर ये ऐसा हुआ है। तो इसी तरह से अगर इंसान के अमल को देखने के बाद आपको ये मालूम हो कि अमाल अच्छे नहीं हैं, तो आप यकीन जाने कि वो शख्स नबूवत के दावे कर रहा होता है। तो आपके एतबार से अगर नबूवत के लिए एक पहचान हो और अकीदा हो, अगर कोई शख्स तौहीद छोड़कर शिर्क का दावा करता हो तो जाहिर है कि वो खुदाए वाहिद की तरफ से नहीं भेजा गया, फिर वो कहीं और से भेजा गया है। लेकिन सिर्फ तालीम काफ़ी नहीं है, उससे सच्चे होने का मेयार भी होना चाहिए। मेयार उसके अपने अमाल हैं, मेयार उसका अपना किरदार भी है। वो शख्स कैसा है, दूसरों के साथ तो कहता है कि झूठ मत बोलो, लेकिन खुद नबूवत के दावे करता है। दूसरों से ये कहे कि दूसरों का माल मत लूटो, लेकिन तमाम उम्र दूसरों का माल लूटता रहे। तो आप उसके अमाल देखें, अफ़ाल देखें, इसी से पहचानते हैं कि आपने कहा पेड़ की पहचान क्या है। आप एक पेड़ को देखते हैं तो कहते हैं कि यार आम का दरख्त है, तो आपको ये कैसे मालूम होता है? क्योंकि उस पर आम लगे होते हैं। लेकिन नहीं, ये नीम का दरख्त है। अगर आप ये कहें तो लोग आपसे कहेंगे कि आपको दिखाई नहीं देता कि ये किस चीज़ का फल है, फिर आप इसे क्यों ऐसा कह रहे हैं? इसमें समर आम का है तो पेड़ भी आम का ही होगा। इसी तरह से अगर एक शख्स के अमाल बुरे हैं तो वो शख्स बुरा है, उसके अमाल बुरे हैं। चाहे अल्फाज कितने ही अच्छे क्यों ना बोलता हो, कितने खूबसूरत क्यों ना हो, कितने तरन्नुम से क्यों ना हो, और वो ऐसे अदा करता हो कि क्या कहने हैं इसके। लेकिन इसके बाद हम ये भी कहेंगे कि उसका अकीदा सही था या नहीं था। अल्फाज तो ठीक हैं लेकिन अकीदा सही नहीं था। उसके बाद भी आपने मज़ीद एक मिसाल पेश की और आपने फरमाया कि दो शख्स थे, दोनों मकान की तामीर करना चाहते थे, दोनों को ज़रूरत थी। एक ने कहा कि अच्छा ठीक है, मैं ऐसा करता हूँ कि काम तो मुश्किल है लेकिन फिर भी कुछ कर लेता हूँ। तो लिहाजा एक ऐसी जगह का इंतखाब किया जो पहाड़ के करीब थी और पथरीली जगह पर थी। मकान तामीर किया, बुनियादें डाली, लेकिन चूँकि पहाड़ के करीब वाक़ था तो बारिश होनी थी, आंधी भी आनी थी, आंधियाँ भी आएंगी, बारिश भी आएगी, पानी से उसका घर टकराएगा, लेकिन उसका बाल बिका ना हो सका क्योंकि वो पहाड़ के ऊपर बनाया गया था। और जब दूसरा शख्स था उसने कहा कि इतनी मेहनत कौन करे, ये अजाब है भाई, नहीं मैं ये नहीं कर सकता, मैं तो यहीं पे ज़मीन पे खोदूंगा और पहाड़ के पास ही नीचे ज़मीन के ऊपर अपना मकान तामीर करूंगा, कौन इतनी मेहनत करे। तो लिहाजा उसने नीचे वाली जगह को साफ़ किया, फिर उसको अपना मकान बनाया, फिर आंधियाँ आईं, बारिश आई तो उसको बहा कर ले गए। तो आपने कहा कि पहला शख्स वो है जिसने मेरी बातों को सुना और उन पर अमल किया। या दूसरे अल्फाज में अगर ये कहें कि अकीदा भी सही है और जिसका अमल भी सही था, और इसने अक्लमंदी का मुजाहरा किया और ये अक्लमंद ठहरा। और दूसरा बेवकूफ़ जो मेरी बातें नहीं सुनता लेकिन उन पर अमल भी नहीं करता, यानी उसका अकीदा तो अच्छा है लेकिन अमल ठीक नहीं। तो कलाम खुदा ये कहता कि तो सबसे पहले तो शैतान को जन्नत में जाना चाहिए था, क्योंकि उसका अकीदा ये है कि एक खुदा है और फिर वो थर थर कांपता भी है, लेकिन उसके बावजूद वो लोगों को गुमराह करना चाहता है और गुमराह करता भी है। तो उसमें Emaan Aur Amal में फ़र्क है। तो उन दोनों के दरमियान तफरीक होनी चाहिए, एक तवाज़ुन होना चाहिए। अगर ये तवाज़ुन ना हो तो फिर उसके बाद वो ईमानदार आदमी नहीं है, फिर वो मुनाफिक बन जाता है, क्योंकि साहिब ईमान में और मुनाफिक के ईमान में फ़र्क है। ईमान दोनों का एक ही है, दोनों एक ही ज़बान से कह रहे होते हैं लेकिन इकरार कर रहे होते हैं। जब आप उनके अमल को देखते हैं तो शायद बाज़ दफ़ा मुनाफिक का अमल भी ठीक दिखाई दे रहा होता है, वो नमाज भी पढ़ रहा होता है, वो भी रोज़ा रख रहा होता है, ज़कात दे रहा होता है, इसके सारे काम वही करते हैं, लेकिन वो लोगों की खातिर कर रहा होता है, जबकि पहला आदमी खुदा की खातिर कर रहा है। कत्ल नहीं करना, खून नहीं करना, ज़िना नहीं करना, चोरी नहीं करना, ये सारी बातें नहीं करना। अगर कोई शख्स इसलिए कर रहा है कि उसे माशरे में उस्तवार होकर रहना है तो बात भी अच्छी करनी है, लेकिन ईमान के दलदल में नहीं है।
ईमान की दलील ये है कि वो इसलिए कर रहा है कि वो माशरे को उस्तवार कर रहा है, लेकिन वो भी दूसरे खुदा के बंदे हैं जिनकी जान की हिफाजत कर रहा है, जिनकी इज़्ज़त का एहतराम कर रहा है, जिनका ख़ुद एहतराम कर रहा है, उनसे प्यार कर रहा है, उनको गले लगा रहा है। मेरी इबादत का मकसद भी यही है, मेरी कुर्बानी भी यही है, मेरा रोज़ा भी यही है। लेकिन अगर वो ये परवरदिगार की खातिर नहीं कर रहा, उसका कोई अजर और सवाब उसको नहीं मिलेगा। अगर इंसान की फलाह बहबूद की खातिर कर रहा है तो उसके अकीदे का कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए हमें देखना ये है कि अकायद क्या हैं और हमारे अमाल क्या हैं। तो कलाम खुदा ने दोनों के दरमियान एक तवाज़ुन कायम करता है कि अगर अमल ठीक है तो उसे मालूम होता है कि आपका अकीदा भी सही है, लेकिन अगर आपका अकीदा सही है और हमें पता नहीं है कि आपके दिल में क्या है और ज़ुबान पे क्या है, तो हम सिर्फ आपको देख सकते हैं, आपका कुछ कर नहीं सकते, ना आपको कुछ कह सकते हैं। आप लाख कहते रहें कि हमारा अकीदा है, लेकिन अगर आपका अमल इंसानों को कत्ल गारत करना है तो ज़ाहिर है तो हम आपके अकायद को क्या कहेंगे। अगर आप ये कहेंगे कि हमारा ईमान तो यही है कि तमाम इंसान बराबर हैं, लेकिन आपका अमल तो ये हो कि कुछ इंसान जो आपके हम अकीदा हों उनका तो आप एहतराम करें, लेकिन दूसरों को मारने के लिए, कत्ल करने के लिए तैयार हों, तो फिर हम कैसे मान लें तकरीम इंसानियत की तालीम दे रहे हैं? हम तो सिर्फ ये कहेंगे कि आप तकरीम हम मज़हब की तालीम दे रहे हैं, तकरीम इंसानियत नहीं दे रहे। हम इसी तरह से नमाज़ पढ़ी, आपने रोज़ा रखा, आपने ज़कात दी, आपने खैरात की, आपने ये सारे काम किए, लेकिन ये सारे काम करने के बावजूद उससे हासिल सिर्फ यही हुआ कि आप लोगों की तारीफ़ करने लगे हुए हैं, लेकिन उससे नमाज से आपको कुछ हासिल नहीं होगा। वो रोज़ा आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, वो खैरात आपको कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा सकती। लेकिन क्योंकि जिस रोज़े ने आपको ये ना दिखाया ना सिखाया कि सब्र व तहम्मुल क्या होता है, अंदर के इंसान और बाहर के इंसान दोनों में फ़र्क होता है, झगड़ा नहीं करवाना, उस रोज़े का फ़ायदा क्या होगा? तो उस रोज़े का आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा और कुछ भी नहीं होगा जिस नमाज में आपने तूल दी। एक जगह सैयदना मसीह ने फरमाया कि ज़माने के उलमा कराम के बारे में कहा कि ए फ़कीह और फरीसियों, तुम्हारी हालत पर मुझे अफसोस पे अफसोस कि तुम वो लोग हो कि तुम वो लोग हो जो बेवाओं और यतीमों के घरों को दबा कर बैठे हुए हो, उन पर नाजायज़ कब्ज़ा करते हो और लोगों को एतबार देने के लिए अपनी पढ़ते हो। तो ऐसी नमाज का क्या फ़ायदा जो इंसान के हकूक़ छीन ले। हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद का तवाज़ुन करना है, असल में अकीदा और अमल का तवाज़ुन करना है। हुकूकुल्लाह अकीदा है और हकूकुल इबाद amal e saleh है। अगर दोनों के दरमियान तवाज़ुन नहीं है और सिर्फ हकूकुल्लाह की बात आप कर, कर रहे हैं और हकूकुल इबाद की बात करते ही नहीं है, तो इंसान को भूल गए हो। तो जो तकरीम इंसानियत करता है और इंसान को भूल गए हैं, तो इंसान की तकरीम नहीं करता जो उसको दिखाई देता है, जिससे वो रोज़ मिलता है, आप उससे मान लें कि वो खुदा को भी नहीं मानता होगा, तो आप कैसे मान लें कि वो खुदा को भी मानता है जो उसे दिखाई नहीं देता। कि वो किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि मेरे पास से गुजर कर मेरा हाल तक ना पूछा, मैं ये कैसे मान जाऊं कि वो दूर जाके रोए।
तो जिसे इंसान पर रहम नहीं आता, हम ये कैसे कह सकते हैं कि वो खुदाए रहीम को मानने वाला है? अगर किसी इंसान का वाकई ईमान खुदाए रहीम पर है तो उसके दिल के अंदर भी वो तर्स, वो रहम होगा। लेकिन अगर इंसान पर रहम नहीं खाता तो वो खुदाए रहीम को मानने वाला नहीं है, चाहे वो उसके लाख दावे किए चले जाए। और तारीख़ इस बात की शाहिद है कि उस पर किसी मज़हब का इस्तिस्ना नहीं है। तमाम मज़ाहिब तारीख़ की बात पर शाहिद हैं कि मज़हब के मानने वाले खुदा के नाम पर जितना खून बहाते हैं उतना कहीं नहीं बहाते। जितने मुनाफिक मज़हब ने पैदा किए उतने किसी और ने पैदा नहीं किए। यानी खुदा की वही रहमत है, उसको सबने ज़हमत बना दिया है और लोग इससे तंग आ गए हैं। किसी ने एहतजाज किया और ये कहा कि ये तो अफवाह है, किसी ने कहा कि ख़बरदार ये दो हैं, लेकिन आप ऐसी बात नहीं कर सकते। लोग बुरे थे, हम बुरे थे, आइए हम अपनी इस्लाह करें और आज ये फ़ैसला करें कि परवरदिगार से वादा करें कि खुदा अगर हमारा अकीदा सही है तो उसी के मुताबिक हमें ज़िंदगी गुजारने की सादत अता फ़रमा। तो हमारी खुदा से इल्तिजा है कि हमें भी वही रहम दिल अता फ़रमा कि हम दूसरों के साथ मेहरबानी और सलूक से पेश आएँ और दुश्मनों के लिए बद्दुआ ना करें, ना उनसे लड़ें ना झगड़ें। खुदा हमारी सिर्फ एक ही दुआ है कि हमें अपने जैसा बना दीजिए और हमें कुछ नहीं चाहिए, और हमारी दुआएं कबूल फरमा। आमीन।